अभी हमें एक सीक्वेंस और एक video editing टाइमलाइन क्रिएट करना होगा जहाँ पे हम एक्चुअली वीडियो को एडिट करेंगे, और वो करने से पहले हमें कुछ चीज़ों के बारे में जान लेना है। हो सकता है कि आपको इन बारे में पहले से ही पता हो, लेकिन मैं फिर भी बता देता हूँ कि आपको पहले जानना है कि वीडियो रेजोल्यूशन क्या होता है। वीडियो रेजोल्यूशन का मतलब ये है कि वीडियो का जो साइज़ है, फाइल साइज़ नहीं, मतलब कि वो कितना एमबी या फिर कितना जीबी का फाइल है वो नहीं, लेकिन वीडियो का जो एक्चुअल साइज़ है कि उसका जो विड्थ और हाइट है वो कितना है। हमें पता है कि हम जो भी डिजिटल स्क्रीन में देखते हैं, जैसे कि हमारे मोबाइल में देखते हैं या फिर मॉनिटर पे देखते हैं, वो सब पिक्सल से बना हुआ होता है। मतलब अगर मेरे पास एक 21.5 इंच का मॉनिटर है और उसका अगर रेजोल्यूशन है फुल एच डी 1920 इंटू 1080, मतलब वो 21 इंच का जो मॉनिटर है उसका जो विड्थ है वहाँ पे 1920 पिक्सल्स है एंड अलोंग द हाइट उस मॉनिटर पे 1080 पिक्सल्स हैं। और अगर आप एक सिमिलर साइज़ के, मतलब 21.5 इंच के ही मॉनिटर को लेंगे जो फुल एच डी रेजोल्यूशन नहीं है बल्कि एक 720p एच डी रेजोल्यूशन का मॉनिटर है, तो वहाँ पे आपका जो स्क्रीन का जो रेजोल्यूशन होगा वो भले ही फिजिकली 21.5 इंच का मॉनिटर है, लेकिन उसमें जो पिक्सल काउंट है वो फुल एच डी मॉनिटर से कम होगा। तो इसलिए अगर आप दोनों मॉनिटर को साइड बाय साइड देखेंगे, दोनों का साइज़ 21.5 इंच होने के बाद भी आपका जो फुल एच डी मॉनिटर है वो ज़्यादा शार्प दिखेगा, क्योंकि ऑब्वियसली उसमें ज़्यादा पिक्सल्स हैं। तो हम जब वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं तब भी हमें ये रेजोल्यूशन को ध्यान में रखना है, और हम जब यहाँ पे सीक्वेंस क्रिएट करेंगे तो हमें ये सेटिंग ठीक तरीके से करना है। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि आपका जो मॉनिटर है उसका भी स्क्रीन का एक रेजोल्यूशन है, और वो हो सकता है कि आपका फुल एच डी हो या फिर एच डी हो, और आप जो वीडियो को लेके काम कर रहे हैं उस वीडियो का एक खुद का रेजोल्यूशन होता है। हो सकता है कि आप एक 1080p वीडियो के साथ काम कर रहे हैं लेकिन एक 720p मॉनिटर पे, तो जब आप एक 720p मॉनिटर पे एक 1080p कंटेंट चलाएंगे तो आप उस कंटेंट का पूरा रेजोल्यूशन देख नहीं पा रहे हैं, आपको उस वीडियो का एक कॉम्प्रेस्ड वर्जन देखने को मिल रहा है। ठीक उसी तरह अगर आप एक 720p रेजोल्यूशन के वीडियो को एक 1080p रेजोल्यूशन के मॉनिटर पे चलाएंगे तो आपका 720p रेजोल्यूशन का जो वीडियो कंटेंट है वो स्ट्रेच हो जाएगा और इसके वजह से वो आपको थोड़ा बहुत पिक्सलेटेड दिख सकता है। अगर आपका ओरिजिनल जो वीडियो है उसका रेजोल्यूशन बहुत ही कम है तो आप जब वो कंटेंट 1080p मॉनिटर पे चलाएंगे तो वो आपको बहुत ही ब्लरी दिखने को मिलेगा, जिसे हम कहते हैं पिक्सलेटेड हो जाना, जहाँ पे आप उस वीडियो के इंडिविजुअल पिक्सल्स को देख पाएंगे और वो वीडियो शार्प नहीं नजर आएगा। तो वीडियो रेजोल्यूशन के साथ ही एक और चीज़ आता है, वो है वीडियो का aspect ratio. Aspect ratio video के विड्थ और हाइट का रेशियो होता है। सबसे कॉमन एस्पेक्ट रेशियो होता है 16:9, जो कि हमारा जो 720p एच डी वीडियोस होता है वो भी 16:9 एस्पेक्ट रेशियो में आता है, और हमारा फुल एच डी जो 1080p videos होते हैं वो भी 16:9 फॉर्मेट में ही रहता है। हम जो मॉनिटर्स यूज करते हैं वो भी 16:9 फॉर्मेट में ही ज़्यादा से ज़्यादा आते हैं, इसलिए हम जब एक 1080p कंटेंट को मॉनिटर पे देखते हैं तो वो पूरा edge to edge cover up करते हैं। वीडियो का रेजोल्यूशन आप चाहे तो थोड़ा चेंज कर सकते हैं और वो करने से आपका एस्पेक्ट रेशियो भी चेंज हो जाएगा। अगर आप एक फिल्म एडिट कर रहे हैं, जैसे कि एक शॉर्ट फिल्म या फिर एक फीचर फिल्म एडिट कर रहे हैं, तो हो सकता है कि आप 16:9 फॉर्मेट में एडिट नहीं करना चाह रहे हैं, बल्कि 2.35:1 जो कि एक बहुत सिनेमैटिक एस्पेक्ट रेशियो है उसमें आप वीडियो को एडिट करना चाह रहे हैं तो वो आप कर सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ आपको ध्यान में रखना है कि एस्पेक्ट रेशियो और वीडियो रेजोल्यूशन एक चीज़ नहीं है। एक 720p रेजोल्यूशन के वीडियो का भी एस्पेक्ट रेशियो 16:9 है। ठीक उसी तरह एक 1080p रेजोल्यूशन के वीडियो का भी एस्पेक्ट रेशियो 16:9 ही है। तो अगर आप एक 720p रेजोल्यूशन के वीडियो को एक 1080p टाइमलाइन में डाल के उसे अपस्केल करेंगे तो वो जूम होके एकदम एज टू एज फिट हो जाएगा, क्योंकि उसका aspect ratio 1080p full HD aspect ratio के साथ सेम होता है। एंड कन्वर्सली अगर आप 1080p टाइमलाइन में एक 4K फुटेज को लेके काम कर रहे हैं तो आपको उस फुटेज को डाउन स्केल करना होगा, नहीं तो आपको वो फुटेज जूम्ड इन देखने को मिलेगा। सिमिलरली अगर आप एक 720p टाइमलाइन में एक 1080p वीडियो को लेके काम कर रहे हैं तो भी आपको 1080p फुटेज को डाउन स्केल करना होगा 720 में। तो ये हो गया आपका वीडियो रेजोल्यूशन और एस्पेक्ट रेशियो। इसके बाद एक बहुत ज़रूरी चीज़ आता है और वो है वीडियो का फ्रेम रेट। तो हम जो भी डिजिटल वीडियोस देखते हैं तो वो एक्चुअल में कुछ सीरीज ऑफ इमेजेस होते हैं जो हमारे सामने एक वीडियो की तरह अनफोल्ड होता रहता है as we play through it. तो हो सकता है कि आपके वीडियो 24 फ्रेम्स पर सेकेंड में रिकॉर्डेड है, जिसका मतलब है वो वीडियो एक सेकेंड में 24 फ्रेम्स रिकॉर्ड किया है। अगर आपका फ्रेम रेट ज़्यादा है, जैसे कि 30 फ्रेम्स पर सेकेंड या फिर 60 फ्रेम्स पर सेकेंड, तो आपका जो वीडियो का जो मोशन होगा वो काफ़ी स्मूथ होगा। तो जाहिर सी बात है कि अगर आप एक मोशन को कैप्चर करने के लिए एक सेकंड में 24 फ्रेम्स लेते हैं और उसी मोशन को आप कैप्चर करने के लिए एक सेकंड में अगर 60 फ्रेम्स लेते हैं तो 60 फ्रेम्स में ज़्यादा फ्रेम रहेगा, इसलिए आपका जो मोशन होगा वो ज़्यादा स्मूथ होगा, क्योंकि उस एक सेकंड की मोशन के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेम्स हैं। अगर 60 फ्रेम्स के जगह आपका वीडियो 120 फ्रेम्स पर सेकंड में है तो आपका वीडियो और भी ज़्यादा स्मूथ लगेगा। तो यहाँ पे हमारा जो most commonly used video resolution होता है वो है फुल एच डी वीडियो, जिसका रेजोल्यूशन होता है 1920 बाई 1080। ये आज के डेट में भी most commonly used video resolution है। हो सकता है आप जो कैमरा से वीडियो शूट करते हैं, आपका मोबाइल का कैमरा हो या फिर आपका डीएसएलआर का कैमरा या फिर कोई और वीडियो कैमरा, जिससे भी आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, there is a high chance कि वो वीडियो 1080p रेजोल्यूशन में है। और इसीलिए most commonly used aspect ratio भी है 16:9। हम जो यूट्यूब वीडियोस देखते हैं वो भी ज़्यादा से ज़्यादा 16:9 एस्पेक्ट रेशियो में ही होता है, चाहे वो 720p HD video हो या फिर एक फुल एच डी रेजोल्यूशन का वीडियो हो या फिर एक 4K वीडियो हो। मैं एक फिल्म मेकर हूँ, इसलिए मुझे सिनेमैटिक एस्पेक्ट रेशियोज ज़्यादा पसंद है और वो 16:9 से भी ज़्यादा स्ट्रेच्ड होते हैं, जैसे कि 2.35:1 हो गया। और मेरा लास्ट कुछ वीडियोज़ मैंने 2:1 रेशियो में एक्सपोर्ट किया है। हालांकि मेरा जो फुटेज था वो 1920 into ten eighty P full H D footage था, लेकिन मैंने जो टाइमलाइन सेट किया था वीडियो को एडिट करने के लिए वो मैंने 1920 इंटू 960 में किया, जो कि एक 2:1 रेशियो है। 960 का डबल होता है 1920, सो दैट्स वाई। और आपको फ्रेम रेट भी समझ में आ गया है। तो ये सब मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब आप वीडियो एडिट करने जाएंगे तो हो सकता है आपके पास बहुत सारे डिफरेंट कैमरा के फुटेज हो। हो सकता है कि कुछ फुटेज आपने डीएसएलआर से शूट किया हो जो कि आपका 1080p रेजोल्यूशन में है, कुछ वीडियोस हो सकता है आपने अपना मोबाइल फ़ोन से शूट किया है जो कि 720p रेजोल्यूशन में है, कुछ इमेजेस आप यूज़ करना चाहते हैं जो कि कुछ और ही रेजोल्यूशन में है। लेकिन जब आप वीडियो को एडिट करेंगे तो आपका जो फाइनल आउटपुट रहेगा वो रेजोल्यूशन आपका फिक्स्ड होगा, मतलब आपका जो फाइनल वीडियो होगा वो एक वीडियो बन के एक्सपोर्ट होगा जिसका रेजोल्यूशन फिक्स्ड होगा। तो वो रेजोल्यूशन आपको पहले से डिसाइड करना है कि आप कौन सा रेजोल्यूशन में आपका जो फाइनल वीडियो है उसका आउटपुट चाह रहे हैं।
तो मान लीजिए आपके पास 10 फुटेज है, उनमें से 7 फुटेज है आपका 1080p में, दो फुटेज है 720p में और एक फुटेज है आपका 4K में। तो अगर आपका जो फाइनल वीडियो है उसका ज़्यादा से ज़्यादा फुटेज अगर आपका जो सात 1080p फुटेज है उनमें से होगा, तो इस सिनेरियो में बेहतर यही होगा कि आपका जो टाइमलाइन है वो आप 1080p में क्रिएट कीजिए, क्योंकि आपका ज़्यादा से ज़्यादा फुटेज 1080p रेजोल्यूशन में ही है। तो जहाँ पे आप वो फाइनल वीडियो में 720p रेजोल्यूशन का वीडियो यूज़ करेंगे वहाँ पे आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा। उस 720p रेजोल्यूशन को आपको थोड़ा जूम करके 1080p टाइमलाइन में सेट करना होगा। लेकिन क्योंकि वो वीडियो पूरा वीडियो के रेस्पेक्ट से बहुत कम समय के लिए रहेगा तो वो कॉम्प्रोमाइज़ हम कर सकते हैं। और जो आपका 4K फुटेज था उसे आपको डाउन स्केल करके 1080p टाइमलाइन में डालना होगा। और जब आप एक हायर रेजोल्यूशन फुटेज को डाउन स्केल करते हैं तो आपका क्वालिटी उतना लॉस नहीं होता है जितना लोअर रेजोल्यूशन से हायर रेजोल्यूशन में अपस्केल करने पर होता है। और फ्रेम रेट के लिए भी सेम है। अगर आपके ज़्यादा से ज़्यादा फुटेज 24 फ्रेम्स में रिकॉर्डेड है तो आपका टाइमलाइन भी सेट कीजिए 24 फ्रेम्स का, और आपका जो फाइनल आउटपुट होगा वो 24 FPS में होगा। अगर जो 4K फुटेज है वो आपका 60 FPS में है तो वो ऑटोमेटिकली 24 FPS में होगा। और बहुत कॉमनली यूज्ड फ्रेम रेट्स होता है 24 FPS, 25 FPS और 30 FPS। हम यूट्यूब पे जो वीडियोस देखते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा 30 FPS में होता है। हमारे पास जो एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स या फिर आईफोन्स होता है वो भी ज़्यादातर 30 FPS में ही वीडियो रिकॉर्ड करते हैं। लेकिन अगर आप फिल्म बना रहे हैं तो फिल्म का कॉमनली यूज्ड फ्रेम रेट होता है 24 FPS। मैं हमेशा 24 FPS में ही काम करता हूँ, मेरा यूट्यूब वीडियोस भी 24 FPS में ही होता है। कई कई जगह पे आपको 24 FPS को 23.976 FPS की तरह भी देखने को मिल सकता है, दोनों सेम चीज़ है। So now that we have understood all this, let's create our first sequence. तो सीक्वेंस क्रिएट करने का भी बहुत सारा तरीका होता है, तो चलिए देखते हैं वो कौन कौन सी। तो जो पहला तरीका होता है वो है कि आप यहाँ पे न्यू आइटम बोल के एक आइकॉन देख सकते हैं। इस आइकॉन पे क्लिक करके आप अगर इस सीक्वेंस ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो आपको एक नया डायलॉग बॉक्स देखने को मिलेगा। यहाँ पे कुछ प्रीसेट पहले से ही दिया हुआ है प्रीमियर की तरफ से, लेकिन आपको यहाँ से सिलेक्ट करना नहीं है। आप डायरेक्टली यहाँ पे सेटिंग्स में आ जाइए और यहाँ से एडिटिंग मोड में एकदम ऊपर में है कस्टम, उसे सिलेक्ट कीजिए। फिर उसके बाद आपका जो टाइम बेस है वो आप अपने हिसाब से यहाँ से सेट कर सकते हैं। मैंने पहले ही कहा कि अगर आपको पता है कि majority of your footage are in 23.976 और आपका जो फाइनल आउटपुट रहेगा वो भी आप 23.976 फ्रेम रेट में चाहते हैं तो आप यहाँ से 23.976 सिलेक्ट कर लीजिए। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको फ्रेम साइज डालना होगा। सो लेट्स अज्यूम कि आप फुल एच डी रेजोल्यूशन में काम करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको डालना होगा 1920 इंटू वर्टिकली क्या था 1080, ओके। और ये जो पिक्सल एस्पेक्ट रेशियो है इसे आपको स्क्वायर पिक्सल 1.0 में सिलेक्ट करना होगा। तो आप देख सकते हैं कि आपका जो रेजोल्यूशन है वो यहाँ पे 16:9 एस्पेक्ट रेशियो में है। फिर यहाँ पे और कुछ आपको सिलेक्ट नहीं करना है। वीडियो का ऑडियो ज़्यादातर 48 किलो हर्ट्ज में ही होता है, जिसे हम 48,000 हर्ट्ज भी कह सकते हैं, तो इसे आप छोड़ दीजिए। फिर यहाँ पे और कुछ नहीं करना है आपको। फिर आप यहाँ पे आपका सीक्वेंस का एक नाम दीजिए, जैसे कि हम दे सकते हैं कि video editing tutorial. Okay, तो ये हमारा यहाँ पे सीक्वेंस क्रिएट हो गया और ये हमारा टाइमलाइन यहाँ पे आ गया है। तो मैं यहाँ पे सीक्वेंस क्रिएट करने का एक और तरीका दिखाने से पहले एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ जो आप video editing के दौरान एनकाउंटर कर सकते हैं। वो है कि आप देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो इन्फो में आपका जो टाइमलाइन का रेजोल्यूशन है वो 1920 इंटू टेन एट्टी है और आपका जो फ्रेम रेट है वो 23.976 है। एंड नाउ लेट्स सी आपका जो फुटेज है यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा एक फुटेज है यहाँ पे 1920 इंटू टेन एट्टी और उसका फ्रेम रेट है 23.976। अगर हम इस फुटेज को यहाँ पे डालेंगे तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे देखिए ये जो वीडियो है इसका रेजोल्यूशन है 1280 इंटू सेवन ट्वेंटी और इसका फ्रेम रेट भी मेरा टाइमलाइन से मैच नहीं कर रहा है। मेरा टाइमलाइन का फ्रेम रेट है 23.976 और इस वीडियो का फ्रेम रेट है 25 एफ पी एस। तो अगर आप इस सेटिंग के टाइमलाइन पे इस वीडियो को डालना चाहेंगे और वो डालने के लिए आपको यहाँ से इस वीडियो को क्लिक करके यहाँ पे लाना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे ड्रैग करके आप माउस को छोड़ेंगे आपको एक डायलॉग बॉक्स देखने को मिलेगा जिसमें एक वार्निंग मैसेज आ रहा है जो है clip mismatch warning, the clip does not match the sequences settings, change sequence to match the clip settings. तो ये प्रीमियर पूछ रहा है कि आपका जो टाइमलाइन का सेटिंग है और आप जो फुटेज को उस टाइमलाइन पे डालने की कोशिश कर रहे हैं ये दोनों का सेटिंग्स मैच नहीं कर रहा है, तो इसलिए वो मिसमैच वार्निंग दे रहा है। तो यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, आप चाहे तो एग्जिस्टिंग सेटिंग जो आपका सीक्वेंस का सेटिंग्स आपने बनाया है खुद से वो आप रख सकते हैं और वो रखने के लिए आपको कीप एग्जिस्टिंग सेटिंग्स पे क्लिक करना है। अगर आपको बहुत श्योरली पता है आपका जो सीक्वेंस का सेटिंग है वो आपने जो डाला है वही रहेगा तो आप कीप एग्जिस्टिंग सेटिंग्स पे क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप चाहे तो सीक्वेंस का जो सेटिंग्स है वो आप क्लिप के सेटिंग्स से मैच कर सकते हैं और उसके लिए आपको चेंज सीक्वेंस सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। तो चलिए क्लिक करके देखते हैं। जैसे ही मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया तो आप देख सकते हैं जो मेरा सीक्वेंस का सेटिंग्स था वो अभी चेंज होके इस क्लिप की तरह हो गया है जो कि twelve eighty into seven twenty और ट्वेंटी फोर फ्रेम्स पर सेकेंड में हो गया है। तो ये आपको समझ के करना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे ये नहीं चाह रहा हूँ तो मैं ये सीक्वेंस को डिलीट कर दूंगा और मैं फिर से ये सीक्वेंस क्रिएट करूंगा और इस बार एक नए तरीके से सीक्वेंस को क्रिएट करूंगा। तो चलिए देखते हैं। मैं सिंपली यहाँ से इस सीक्वेंस को डिलीट कर दे रहा हूँ और डिलीट करने के लिए मैंने डिलीट बटन को दबा दिया, या फिर मैं अगर कंट्रोल जेड दबाता हूँ तो वो अंडू हो जाता है और फिर से वो सीक्वेंस आ गया है। मैं चाहूँ तो इसे यहाँ से सिलेक्ट करके क्लिक करके यहाँ पे ड्रैग करके इस ट्रैश कैन के ऊपर भी डाल सकता हूँ और इस प्रोसेस से भी वो सीक्वेंस डिलीट हो जाएगा। तो अभी सीक्वेंस क्रिएट करने का एक और तरीका क्या है, और मेरे हिसाब से एक सीक्वेंस क्रिएट करने का ये बेहतर तरीका है। तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी कोई सीक्वेंस नहीं है और मैं चाहता हूँ एक ऐसा सीक्वेंस क्रिएट करना जिसका सेटिंग्स इस फुटेज के साथ मिलता जुलता हो। तो उसके लिए मैं दो काम कर सकता हूँ। एक, मैं इस फुटेज को क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ पे ड्रैग कर सकता हूँ और यहाँ पे छोड़ देने से ये एक सीक्वेंस क्रिएट हो जाएगा with the exact same settings. आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सीक्वेंस क्रिएट हुआ है जिसका सेटिंग्स एग्जैक्टली इस फुटेज की तरह है। और इस सीक्वेंस का नाम भी होगा, जो आपका फुटेज है उसका जो नाम रहेगा वही आपका सीक्वेंस का भी नाम हो जाएगा। फिर से हम इस सीक्वेंस को डिलीट कर देते हैं और इस बार इस सीक्वेंस के ऊपर राइट क्लिक करके डायरेक्टली यहाँ से क्लियर कर सकते हैं। एक और तरीका होता है कि अगर आप इस फुटेज को ड्रैग करके इस न्यू आइटम आइकॉन के ऊपर छोड़ेंगे तो भी आपका एक न्यू सीक्वेंस क्रिएट हो जाएगा with the exact same settings.